Good morning six class. हम लोग इंग्लिश में फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे थे in the land of giants. ठीक है, इसमें हमने शुरू के जो फाइव पैराग्राफ थे वो पढ़ लिए थे और हमने इसमें जान लिया था कि एक हमारे जैसा इंसान होता है जो बहुत लंबे चौड़े जायंट टाइप के जो लोग होते हैं, बहुत लंबे चौड़े जो होते हैं, उनके जगह पर चला जाता है, उनके देश में चला जाता है और फिर उसके साथ अजीबोगरीब चीज़ें होती है, जैसे उनकी टेबल जो थी बहुत बड़ी होती है, तीस फीट हाई होती है, वो बहुत बड़ी टेबल होती है, वहाँ पर वो लोग खाना खा रहे होते हैं। तो फिर इसको भी खाना परोसा जाता है, जो छोटा इंसान होता है हमारे साइज़ का, उसको खाना दिया जाता है और ये सबको सलाम करता है और उसके बाद खाना खाना शुरू करता है। तो उसको खाना खाते हुए देखकर सारे लोग बहुत खुश थे। इसके आगे हम आगे शुरू करते हैं, हमारा चैप्टर रिज्यूम करते हैं। The mistress sent her maid to fetch a small medicine cup. जो मिस्ट्रेस थी यानी घर की मालकिन थी, वो अपनी नौकरानी को भेजती है क्या करने के लिए, फैच करने के। फैच करने का मतलब लाना, क्या क्या लाने के लिए भेजती है, स्मॉल मेडिसिन कप, एक छोटा सा दवाई का कप लाने के लिए भेजती है। It held about three gallons, और इसमें कितना था लगभग जो भी ड्रिंक था वो कितना था, थ्री गैलन्स। एक गैलन का मतलब तो है लगभग साढ़े चार लीटर, ठीक है। तो थ्री गैलन्स उसने मंगवाया drink. I lifted the cup with great difficulty in both hands. मैंने अपने दोनों हाथों में बड़ी मुश्किल से जो लगभग बारह तेरह मतलब तेरह चौदह लीटर का जो कप था उसको बड़ी मुश्किल से उठाया अपने हाथों में। Then in a most respectful manner drank to their health, speaking out of the words loudly. Then in a most respectful manner drank, और फिर बहुत ही सम्मानीय अंदाज में मैंने क्या किया, <clears throat> उसको पीना शुरू कर दिया। To their health speaking out the words loudly. और जब वो बातें कर रहे थे तो मैं इसको पी रहा था। It made them all laugh heartily. इस मतलब मेरी जो एक्टिविटी थी पीने की, इसने ड्रिंक को पीने की, उसने उन सबको बड़ा खुश कर दिया। Almost went deaf with the laughing noise, और मैं लगभग बहरा ही हो चुका था उनके हंसने की आवाज़ों से। The drink tasted good, उस ड्रिंक की जो टेस्ट था बहुत ही अच्छा था, स्वाद बहुत अच्छा था। Now the master farmer made a sign for me to come to his side. और अब जो मालिक किसान था, मास्टर था, उसने मुझे अपनी तरफ आने का इशारा किया। As I walked I stumbled, और जैसे ही मैं चला मैं क्या हो गया, स्टम्बल हो गया, नहीं टकरा कर गिर गया, ठोकर खा गया। Against a crust of bread and fall flat. Bread का एक टुकड़ा था, एक क्रस्ट थी पपड़ी, उससे मैं टकरा कर गिर गया क्योंकि ब्रेड बहुत बड़ी थी, बड़े लोगों के देश में थी। I got up at once, मैं अचानक से उठा। And saw that the good people were, और फिर मैंने ये देखा उठने के बाद कि वो जो सारे अच्छे लोग थे, वर Standing were all standing around वो सब मेरे चारों तरफ़ खड़े थे। I took my hat waved it over my head मैंने अपनी टोपी ली, इसको मेरे सिर के चारों तरफ़ वेव किया, यानी हिलाया and bowed low three times और तीन बार मैं उनके सामने झुका। They were glad to see that I was not hurt और वो बड़े खुशी हुए जानकर कि मुझे चोट नहीं लगी थी। Just then the youngest son of the farmer उसके बाद में जो किसान का सबसे युवा पुत्र था अ बॉय ऑफ़ टेन जो दस साल का था took me up by the legs उसने मुझे मेरी टांगे पकड़कर ऊपर उठा लिया and held me in the air और मुझे हवा में ऊपर उठा लिया। I was shaking all over with fear मैं बड़े डर से काँप रहा था। But his father snatched me from his from him लेकिन उसके पिताजी ने उसको उसके हाथ से छीन लिया, अपने बेटे के हाथ से, जो कि दस साल का था and scolded him for his bad manner scolded का मतलब होता है डांटना। तो उसको डांटा किसके लिए? उसके बैड मैनर्स के लिए। When we were half way through the lunch जब हमने आधा ही लंच किया था their pet cat jumped into the lap of the mistress तो मालकिन की गोदी में उनकी पालतू बिल्ली कूद के, कूद कर आ गई। When I heard the purring noise of the cat I turned my head और जैसे ही मैंने बिल्ली की इस तरह से उसकी परिंग नॉइज़ होती है, किसी चीज़ पर अटैक करने की आवाज़ और बिल्ली जब करती है, किसी चीज़ पर अटैक करती है तो इस तरह से साउंड निकालती है वो। तो उस परिंग नॉइज़ को मैंने सुना। The animal was three times the size of an ox किसी बैल से भी तीन गुना बड़ी बिल्ली थी वो। Its frightening took its frightening look made me trembling और उसके डरावनी जो लुक था उसने मुझे कंपा दिया, बिल्कुल मैं कांपने लग गया। I could not move out of fear और मैं डर के कारण हिल भी नहीं पाया अपनी जगह से। Three dogs of the farmer came into the room for the leftovers और फिर जो बचा कुचा खाना था उसके लिए मालिक के जो उस किसान के तीन कुत्ते थे वो वहाँ पर आए। One of them was a mastiff mastiff क्या होता है इधर देखिए सेवनटीन नंबर पर दे रखा है। मैस्टिफ होता है a dog of large strong breed with hanging ears and lips जिसके कान और जो होठ होते हैं लटकते होते हैं और काफ़ी लंबा चौड़ा कुत्ता होता है स्ट्रॉन्ग ब्रीड होती है, उसको मैस्टिफ कहा जाता है। इसके साथ ही एक और वर्ड आएगा इसके अंदर ग्रे हाउंड ये होता है swift slender breed of dog used in racing एक बहुत तेज और पतला सा कुत्ता होता है जिसको रेसिंग में यूज़ किया जाता है, ठीक है? तो दोनों वर्ड यहाँ पर यूज़ किए गए हैं। लेफ़्ट ओवर्स को लेने के लिए तीन कुत्ते आए, उसमें से one of them was a mastiff एक तो मैस्टिफ था, जिसके होठ और जीप लटकती है। The size of four elephants उसकी साइज़ चार हाथियों के बराबर थी। And a greyhound greyhound कौन सा कुत्ता? जिसको रेस में काम में लिया जाता है। Somewhat taller than the mastiff but not so big तो वो मैस्टिफ से थोड़ा लंबा तो था, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा नहीं था। तो यहीं तक आज हम लोग पढ़ेंगे। इसकी मैंने आपको वर्ड मीनिंग्स बता दिए जो टफ हैं। इसको आप लोग लिखिए, कॉपी में लर्न कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए बाय एवरीवन।